Hello Friends, मैं हूं मीता। मेरे चैनल Cook With Meeta में आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले आप सभी को मेरी तरफ से हैप्पी जन्माष्टमी। कान्हा जी यानी हमारे लड्डू गोपाल को दूध, घी, मक्खन और मेवे से बने पकवान बहुत पसंद हैं। तो आज मैं लेकर आई हूँ makhana barfi, जो प्रसाद के तौर पर जन्माष्टमी में लड्डू गोपाल को चढ़ाई जाती है। ये मखाने की बर्फ़ी बहुत कम इंग्रेडिएंट्स में और बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए makhana barfi बनाना शुरू करती हूँ। इसके लिए मैंने यहाँ पर दो कप मखाना लिया है, जिसे फूल मखाना भी कहते हैं, जो माप में 80 ग्राम के करीब है। ये मैंने लिया है डेसिकेटेड कोकोनट यानी नारियल का बुरादा हाफ कप यानी 50 ग्राम, और ये वन फोर्थ कप काजू है। आप कोई भी एक कप या कटोरी मेज़रमेंट के लिए रख लें और उससे ही सारा कुछ मेज़र कर लें। काजू से बर्फ़ी में अच्छी बाइंडिंग हो जाती है और टेस्ट भी इन्हेंस होता है, इसलिए मैंने इसमें काजू लिया है। और ये नारियल का बुरादा है। अगर आपको नारियल का टेस्ट पसंद है तो आप इसे ज़रूर डालें, नहीं तो इसे स्किप कर सकते हैं। नारियल से भी बर्फ़ी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब एक पैन में एक टेबल स्पून घी डाल रही हूँ। घी को मेल्ट होने दूँगी। अब इसमें ये मखाना डाल देती हूँ। मखाना को अच्छा क्रिस्प होने तक भून लूँगी। आप चाहें तो इसे बिना घी के भी रोस्ट कर सकते हैं। मखाना भूनते हुए लगभग पाँच मिनट हो गए हैं, तो मैं चेक कर लेती हूँ। मखाना अच्छी क्रिस्पी हो गई है, तो मैं इसे निकाल लेती हूँ। मैंने इसे निकाल लिया है। अब पैन में काजू डाल देती हूँ। फ्लेम को मैंने लो कर दिया है और लो फ्लेम पर ही काजू को ड्राई रोस्ट कर लूँगी। इसे हल्का सा ही भूनना है। देखिए काजू भी रोस्ट हो गया है, तो मैं इसे निकाल लेती हूँ। देखिए मैंने इसे निकाल लिया है। अब लो फ्लेम पर ही ये नारियल का बुरादा डाल देती हूँ। इसे ज़्यादा नहीं भूनना है, मुश्किल से इसे एक मिनट भी नहीं लगेगा भूनने में। कलर को बिल्कुल भी चेंज नहीं होने दूँगी। देखिए नारियल से खुशबू आने लगी है, तो मैं गैस बंद कर देती हूँ और इसे भी निकाल लेती हूँ। अब उसी पैन में दो कप दूध डाल देती हूँ। हाफ लीटर दूध है ये, पहले से बॉयल किया हुआ दूध है। जितनी देर में दूध उबल रहा है, चलती हूँ नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। अब ये जो मखाना भुना था ना, उसे ग्राइंड कर लूँगी। बिल्कुल बारीक पीसना है हमें। देखिए मैंने इसे बारीक पीस लिया है, दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, अब इसे एक बाउल में निकाल लेती हूँ।
अब इस काजू को भी ग्राइंड कर लूँगी पल्स मोड पर। काजू को लगातार चलाते हुए नहीं पीसें, नहीं तो इससे ऑयल रिलीज़ होगा और काजू चिपचिपी हो जाएगी। देखिए, मैंने इसे थोड़ा रुक रुक कर दो तीन सेकंड चलाया है पल्स मोड पर और काजू का फाइन पाउडर बन गया है। दिखाती हूँ आपको, ये देखिए, है ना बिल्कुल पाउडर फॉर्म में। अब इसे भी मखाने वाले पाउडर के ऊपर डाल देती हूँ और ये जो डेसिकेटेड कोकोनट है ना, इसे भी इसी बाउल में मिक्स कर दूँगी। यहाँ देखिए, दूध में उबाल आ गया है और थोड़ा कम भी हो गया है और किनारे किनारे दूध जो लग गया है उसे भी स्क्रैच करती जाऊंगी। दूध थोड़ा सा और रिड्यूस होगा। जो मैंने दो कप दूध लिया था उसे एक कप करना है। यहाँ देखिए, दूध एक कप हो गया है। अब इस स्टेज पर मैं इसमें ये वन थर्ड कप चीनी डाल रही हूँ। आप अपने हिसाब से मीठा कर सकते हैं, पर जितना चीनी मैंने लिया है उतना बिल्कुल परफेक्ट है। अब चीनी को मेल्ट होने दूंगी। चीनी डालने से दूध थोड़ा पतला हो जाता है और दूध का कलर भी हल्का सा चेंज हो जाता है। अब इसमें वन फोर्थ टीस्पून इलायची पाउडर डाल रही हूँ फ्लेवर के लिए। चार पांच इलायची को मैंने पीस कर पाउडर बना लिया है। फ्लेम को लो कर दूंगी और लो फ्लेम पर ही ये जो पाउडर मिक्सचर बनाया था ना, वो डाल दूंगी और इसे अच्छे से मिक्स करूंगी। इस स्टेज पर मैं इसमें एक टीस्पून घी डाल दूंगी और मिक्स कर लूँगी। देखिए, बर्फ़ी का मिक्सचर पैन छोड़ने लगा है और ये जमने की कंसिस्टेंसी में भी आ गया है। तो मैं गैस बंद कर देती हूँ। मैंने यहाँ पर एक प्लेट को घी से ग्रीस कर लिया है। अगर आपके पास बर्फ़ी वाली ट्रे है तो आप वो ले लें। अब ये सारा मिक्सचर इस प्लेट में निकाल लूँगी और एक स्पून की हेल्प से इसे दबाकर अच्छे से फैलाकर सेट कर लूँगी। स्पून के पीछे हल्का सा घी लगाकर बर्फ़ी को चिकना कर लूँगी। अब इसके ऊपर थोड़े से बादाम और पिस्ता से गार्निश कर दूँगी। आप अपनी पसंद से इस बर्फ़ी को सजा सकते हैं या ऐसे भी रहने दे सकते हैं, ये ऑप्शनल है। अब इसे स्पून से थोड़ा-थोड़ा प्रेस कर दूंगी, जिससे ये ड्राई फ्रूट्स बर्फ़ी के ऊपर अच्छे से सेट हो जाएं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। अब इसे एक घंटे के लिए पंखे के नीचे ठंडा होने के लिए रख देती हूँ। आप चाहें तो आधे घंटे के लिए इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं। देखिए, बर्फ़ी हमारी ठंडी हो गई है तो मैं इसे कट कर लेती हूँ। सबसे पहले मैं इसकी एजेस कट कर लूँगी।
अब इसे स्क्वायर शेप में काट लूँगी। आप अपनी पसंद से किसी भी शेप में कट कर लें। देखिए बर्फ़ी मेरी कितने अच्छे से निकल गई है। आपको पास से दिखाती हूँ। तो देखा ना आपने कितना इजी है इसे बनाना। ये टेस्टी तो होता ही है, साथ ही पौष्टिक भी बहुत ज़्यादा होती है। तो आप भी बनाइए इस जन्माष्टमी पर अपने लड्डू गोपाल के लिए प्रसाद में ये मखाने की बर्फ़ी। और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपको मखाने की बर्फ़ी की रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।